वहाँ एक तरीके का पर्सनल अटैक हुआ डॉक्टर vivek bindra के साथ। जब इस तरह की आप एक अगली डर्टी फाइट में पड़ जाते हैं तो क्या उसका इंपैक्ट पॉजिटिव हो सकता है?
करो ना, तो ये मतलब सिर्फ रिप्लाई नहीं है, ये जो वो अपने एक शो में कहते हैं ना बाउंस बैक, एक बार फिर करते हैं बाउंस बैक, तो ये एक तरह का बाउंस बैक था। लेकिन जब आप उसको एमबीए का नाम दे देते हैं तो वो आ, हर कोई कर रहा है।
हम्म।
मतलब कोई अगर ट्वेल्थ क्लास का बच्चा है वो भी देख ले, वो भी कल कोई कहेगा मैं एमबीए हूँ।
तो देखिए, आपके बिहेवियर के एज अ कंज्यूमर अलग अलग स्टेजेस होते हैं और इसको वीडियो को इस तरीके से दिखाना वो ये है कि ये बंदा जो है ये क्रेडिबल नहीं है, ये सोर्स क्रेडिबल नहीं है। डॉक्टर vivek bindra ने बाय the way बड़े सारे डैशबोर्ड्स और परफॉर्मेंस मैट्रिक्स की बात करी, सी सैट को कैसे भूल गए? कंघे का बिजनेस करना इलीगल नहीं है, लेकिन किसी गंजे को कंघा बेचना, वो भी एक पचास रुपए का कंघा, एक जादुई कंघा बताकर पचास हजार का उस गंजे को बेचना और ये कहना कि तुम्हारे बाल इस कंघे को यूज करके आ जाएंगे, एक scam है। ऐसा कहना हमारा नहीं है, ऐसा कहना है sandeep maheshwari का, जिनको आप इंडिया के one of the biggest motivational speakers के रूप में जानते हैं। पर सवाल यह है कि उन्होंने ऐसा कहा क्यों? आपको पता होगा यूट्यूब के स्पेस में दो सबसे बड़े मोटिवेशनल स्पीकर दिग्गज, जिनको हम कह सकते हैं David and Goliath of motivational speaker space in YouTube, आज हैं at loggerheads with each other, यानी कि दोनों भिड़ रहे हैं एक दूसरे से। Now unless you are living under a rock, आप इस पूरे प्रकरण को फॉलो तो कर ही रहे होंगे, लेकिन पिछले कुछ दिनों में दोनों ने एक दूसरे के ऊपर शब्दों के ऐसे तीर बरसाए हैं जिनको आज हम डिकोड करने वाले हैं अपने 2.0 podcast में।
यूट्यूब की स्पेस में सबसे बड़ी वॉर चल रही है। 2023 में ऐसी कोई controversy नहीं है जिसको इतनी आईबॉल्स मिली हो जितनी इस controversy को मिल रही है। और आप जिससे लीस्ट एक्सपेक्ट करें, जो लोग किसी भी पचड़े में नहीं पड़ते, जो बिल्कुल आपको आज तक किसी भी controversy में नहीं दिखे, वो मतलब वो दो लोग, डॉक्टर vivek bindra और sandeep maheshwari, दो ऐसे नाम जिन्होंने इतनी लोगों की जिंदगियों को इतना पॉजिटिवली छुआ है, आज वो कैसे नेगेटिव हो रहे हैं एक दूसरे के लिए।
हम्म।
तो एक बहुत बड़ी वॉर है। मतलब आ, हम sandeep maheshwari जी को जानते हैं कि बहुत आ, काम, बहुत कंपोज्ड, बहुत निस्वार्थ, सेल्फलेस एक मोटिवेटर हैं। वहीं पर डॉक्टर vivek bindra जो हैं वो बहुत ज़्यादा चार्ज्ड अप और फुल ऑफ एनर्जी और बिल्कुल एंटरप्रेन्योर्स को जगा देने वाले, मोटिवेट कर देने वाले उस तरह के इंसान, और एक बहुत अच्छे बिजनेसमैन भी हैं वो। और इन दोनों के बीच में ये वॉर हो रही है। तो अभिषेक, जिन हमारी ऑडियंस को नहीं पता है पिछले एक हफ्ते में क्या-क्या डेवलपमेंट्स हुए, कुछ क्विकली बता सकते हो कि ये controversy है किस चीज़ के बारे में?
हाँ, मतलब एक्चुअली sandeep maheshwari का जो शो होता है, जो उनका फॉर्मेट है वीडियोस बनाने का यूट्यूब पर, वो है वो एक लाइव ऑडियंस के साथ सेशन करते हैं। अब पिछले दिनों उन्होंने अपना एक बिजनेस मास्टरी कोर्स करके एक which was not a course but एक सेशन की तरह उन्होंने यूट्यूब पे बिजनेस से रिलेटेड चीजों के बारे में डिस्कशन करना शुरू किया अपने वीडियोस में। अब उसी सेशन में एक बच्चा उठा और उसने बताया कि वो किसी फ्रॉड का, सो कॉल्ड फ्रॉड का शिकार हो गया है, scam का शिकार हो गया है। और इस पर sandeep maheshwari ने उनसे पूछा कि वो क्या था, किस तरीके का वो फ्रॉड था, तो उसने बताया वो एक business course था जो कि लगभग पचास हजार रुपए में उसने खरीदा, जिसको सुन के वो बहुत चौंक गए। और उन्होंने फिर फर्दर क्वेश्चंस पूछे कि नॉर्मली दो चार पांच हजार के कोर्सेज होते हैं, पचास हजार का कौन सा कोर्स है? तब उसने बताया कि वो आपको बिजनेस सिखाते हैं। तो अ, sandeep maheshwari I think trigger वहां से हुए जब अ, उस बच्चे ने बताया कि उस कोर्स में कोई दम नहीं लगा उसको, और वो चीजें यूट्यूब पर अदरवाइज भी बहुत सारे क्रिएटर्स फ्री में वीडियोस बना के सिखाते हैं और इसमें कोई बहुत खास अ, ऐसा था नहीं। अब इस पर sandeep maheshwari ने इसको एक scam बताते हुए कि अ, उन लोगों को टारगेट किया गया है जो इसके राइट कंज्यूमर्स नहीं थे या पोटेंशियल कंज्यूमर्स नहीं थे, और हार्ड अर्न्ड मनी एक उनका है, उनकी फैमिली की हम्बल बिगिनिंग्स होती हैं एंड सो ऑन, उस तरह का एक अ, उन्होंने पिक्चर प्रेजेंट करी। अब यहां तक देखिए कोई प्रॉब्लम नहीं थी, क्योंकि इस तरीके के कोर्सेज के थ्रू या अदरवाइज दूसरी स्कीम्स के थ्रू, कुछ प्रोडक्ट्स के थ्रू, सर्विसेज के थ्रू, कुछ ऐप्स के थ्रू आजकल यूट्यूबर्स बहुत सारी ऐसी चीजें प्रमोट करते हैं अनचेक्ड, जो बाद में scam बन जाती हैं या इनिशियली scam होती हैं और उनको पता होता है, लेकिन in exchange of some money वो ये काम कर देते हैं।
हम्म।
अब sandeep maheshwari क्योंकि एक बहुत ही रिस्पॉन्सिबल क्रिएटर हैं और uh, बहुत ज्यादा उनकी इज्जत लोग करते हैं, बहुत uh, सम्मान उनका करते हैं, और उन्होंने अपनी ये पोजिशनिंग बनाई हुई है कि he stands by what is right.
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
अब इतना होने के बाद जब उनको लगा कि ये भोले भाले लोगों के साथ एक scam हो रहा है, उन्होंने इसको जब वीडियो को पोस्ट किया तो उसमें उन्होंने बताया कि ये एक बिजनेस scam हो रहा है।
हम्म। ओके।
अब इंटरेस्टिंग बात ये हुई कि डॉक्टर vivek bindra ने इसको पर्सनली लेकर उनको अलेजिडली थ्रेट किया, उनके घर पर अपने कुछ बंदे भेजे और वहां जाकर आ, उनको प्रेशराइज किया गया, sandeep maheshwari की टीम को प्रेशराइज किया गया वो वीडियो टेक डाउन कर लेने के लिए एंड सो ऑन, जिसके जवाब में sandeep maheshwari ने उनका नाम लेकर और इस चीज को पॉइंट आउट करते हुए, कॉल आउट करते हुए एक स्टेटमेंट यूट्यूब कम्युनिटी पोस्ट में जारी कर दिया। अब इस स्टेटमेंट के बाद जो है असली लड़ाई शुरू होती है।
अब यहां से क्या हुआ कि डॉक्टर vivek bindra ने उनको एक रिप्लाई देते हुए एक स्टेटमेंट जारी किया अभी तीन दिन पहले या दो दिन पहले, जहां पर उन्होंने कहा कि मैं तो आपसे बस ये कहना चाह रहा था कि आप मुझे बुलाइए और मुझे एक मौका दीजिए जिससे कि जो भी अलेजेड मेरे ऊपर बातें कही गई हैं उनको मैं एक्सप्लेन कर सकूं, अपने बिजनेस मॉडल को जस्टिफाई कर सकूं और कैसे वो scam नहीं है ये बता सकूं। तो ये था सारा मुद्दा जिसपे sandeep maheshwari ने रिप्लाई करते हुए वो गंजे को कंघी बेचने वाली जो एनालॉजी है वो अभी लेटेस्ट पोस्ट की थी, जिसका रिप्लाई डॉक्टर vivek bindra ने कल अपने एक स्टेटमेंट में दिया।
हम्म हम्म।
तो वो क्या तुमने फॉलो किया?
बिल्कुल बिल्कुल मैंने किया। और इसका अगर तुम रिप्लाई करो ना तो ये मतलब सिर्फ रिप्लाई नहीं है, ये जो वो अपने एक शो में कहते हैं ना बाउंस बैक, एक बार फिर करते हैं बाउंस बैक, तो ये एक तरह का बाउंस बैक था बहुत ज़बरदस्त और एक्सपेक्टेड नहीं था। मतलब जिस तरह की एलिगेशंस लगाई गई थी और इसको scam बताया गया था पूरा पूरा, उसके बाद कोई मतलब इस लेवल पे बाउंस बैक करेगा ये बड़ा मुश्किल लग रहा था।
हम्म हम्म
सबसे पहले उन्होंने ये बताया कि भाई sandeep maheshwari जी जो हैं वो क्लेम कर रहे हैं कि ये आ, कोई लीगल एक नोटिस भेजा गया है उनकी टीम के द्वारा, जो कि एक्चुअली ऐसा कुछ भी नहीं है।
हम्म हम्म
उन्होंने तो ये पूछा भी कि भाई अगर मैंने कहीं पर कोई लीगल नोटिस आपको दिया है तो आप उसका आ, कोई सबूत दीजिए मुझे, कोई उसका आप मैंने ईमेल किया है या कोई मैंने आपको फिजिकल कॉपी दी हो तो वो लोगों के सामने लाइए।
हम्म हम्म।
आप तो सिर्फ कह रहे हैं लीगल नोटिस दे दिया, जबकि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, मैं तो सिर्फ आपको प्लीड कर रहा था।
नहीं, लेकिन अगर तुम sandeep maheshwari का कम्युनिटी पोस्ट चेक करो तो उन्होंने कहीं भी नहीं कहा है कि डॉक्टर vivek bindra ने लीगल नोटिस, अगर इस फ्रेज को ही आप उठा रहे हैं तो, जैसा कुछ भी उन्हें भेजा है किसी भी फॉर्म में, फिजिकल या अदरवाइज, उन्होंने तो ये कहा है कि लीगल एक्शन की धमकी दी है।
हम्म।
आप दोबारा उसको पढ़िए, मैं अभी स्क्रीन पे भी लगा देता हूं वो।
हम्म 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 हम्म
उसमें ये कहा गया है कि आपकी टीम ने इंसेसेंटली हमको आकर, बार बार आकर और धमकाया और लीगल एक्शन लेने की धमकी दी है। तो यहां पर जो वर्ड था उनका वो धमकी था, ना कि कि लीगल नोटिस ही सर्व कर दिया गया है।
हम्म, हाँ तो हम्म हम्म, नहीं बिल्कुल अभिषेक, मतलब इसी को तो शायद कहते हैं ना वॉर ऑफ वर्ड्स, कि वो वर्ड्स को ऐसे घुमा देना फिर उससे जंग खेलना, क्योंकि कोई यहाँ पे वो तलवारों वाली जंग तो नहीं चल रही है, ये बस वही चल रही है कि हाँ इसने एक वर्ड कम बोला, इसने वहां पे एक वर्ड ज़्यादा लगा दिया।
हाँ। हम्म
तो वो उस तरह का उन्होंने खैर ये क्लियर कर दिया कि कोई लीगल नोटिस नहीं है, है ना।
हम्म
फिर उसके अलावा मतलब उन्होंने ये बोला कि भाई एक उन्होंने दस मिनट का वीडियो दिखाया जिसमें ये पूरा एक्सपोजे जो भी था ये scam का और जो scam एलिजिडली उन्होंने बताया, तो ये दस मिनट का क्यों था ये उन्होंने क्वेश्चन किया, जबकि यूजुअली उनके आधे आधे घंटे के फोर्टी मिनट्स के उनके वीडियोस होते हैं, तो ऐसा क्यों किया कि इसको एडिट करके बस वो दस मिनट वो दिखाए जिसमें वो क्वेश्चन कर रहे हैं दो कैंडिडेट्स को खड़े करके कि भाई आपके साथ क्या क्या हुआ, जबकि उनका ये कहना है कि ये पूरा शो था डेढ़ घंटे का, और उसमें से उस डेढ़ घंटे में से ये हुआ फाइनली के वो पूरा पार्ट जो था जिसमें प्रेज हुई है बकायदा वहाँ पे विवेक डॉक्टर vivek bindra की, उस पार्ट को चॉप ऑफ कर दिया गया, उसको हटा दिया गया और 10 मिनट का वही।
हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म हाँ तो वो ऑब्वियस है ना, दैट्स ऑब्वियस भाई।
हाँ हाँ।
sandeep maheshwari की इंटेंट डॉक्टर vivek bindra को डायरेक्टली, इनडायरेक्टली या रिमोटली इस चीज से जोड़ने की नहीं थी।
हम्म।
वो तो एक जनरल पब्लिक इंटरेस्ट में एक पोटेंशियल scam के बारे में लोगों को अलर्ट कर रहे हैं। तो मतलब मुझे थोड़ा अम्यूजिंग लगता है when doctor Vivek Bindra comes out and says why was it edited.
हम्म हम्म।
अरे अगर वो एडिट नहीं करते उसको, it was probably not with the intention of not showing the good side of Dr. Vivek Bindra, but not showing any side of Dr.
hmm hmm
Vivek Bindra and not directly pointing out to Dr.
hmm
Vivek Bindra or badabusiness.com to begin with.
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल नहीं। और देखो आ, ये जो controversy स्टार्ट भी हुई थी ना, वो ऐसे हुई थी कि इस वीडियो के आने के बाद कहीं पर भी आ, डॉक्टर वो sandeep maheshwari ने ये क्लेम नहीं किया था कि भाई ये this video is about doctor Vivek Bindra.
Hmm, hmm,
ये तो सिर्फ जो नीचे कमेंट्स आ रहे थे, लोगों ने जो कमेंट्स किए कि अच्छा आपका मतलब ये है, हाँ ये बंदा कोर्स सेल करता है और हम अब समझ रहे हैं you are talking about this guy.
hmm, hmm, hmm,
तो उनकी टीम ने समझा डॉक्टर vivek bindra की कि हाँ मतलब ये वीडियो हमारे बारे में है, और फिर ईमेल किया, फिर फ़ोन वोन किए या लोग भेजे, जो कुछ भी है उस तरह से स्टार्ट किया।
hmm, hmm,
अगर आ, मेरा ये मानना है उनकी टीम शांत रहती कि ठीक है यार, जो भी एक वीडियो आया जो भी है, हमारा नाम तो नहीं लिया गया ना, तो चुप बैठो यार, कुछ एक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है।
hmm, बिल्कुल
तो आज ये इतना आउट ऑफ प्रोपोर्शन जो है पूरी चीज़ ब्लो नहीं होती है ना। इसके अलावा उन्होंने
नहीं, but now water is under the bridge. तो अभी तो ये controversy न सिर्फ के बढ़ गई है बल्कि आज के स्टेटमेंट के बाद कहा जा सकता है कि काफी अगली हो गई है।
हाँ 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 बहुत।
Because while doctor Vivek Bindra did bounce back और उन्होंने काफी स्ट्रांगली इस पर रिएक्ट किया, uh, मेरा मानना है कि कुछ ऐसी बातें उन्होंने कही जो अब डायरेक्टली उन्होंने जो uh, एक तरह से पिंग पोंग का एक मैच शुरू कर दिया है, टेबल टेनिस जिसको हम आम भाषा में बोलते हैं।
हम्म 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 which is वेरी अनफॉर्चुनेट है ना, नहीं होना चाहिए।
That's very अनफॉर्चुनेट.
मतलब उन्होंने ये ये बोला, अब ये क्लेम है, ये सही है गलत है नहीं पता, उन्होंने ये कहा कि sandeep maheshwari जी जो हैं वो 36 लाख रुपए लेते हैं किसी भी कंपनी को अगर जब वो विजिट करते हैं दो घंटे की कंसल्टेंसी के लिए, और अगर कोई उनके पास आता है आ, कोई भी एडवाइस लेने के लिए तो उसके लिए वो 9 लाख पर्सनल एडवाइस के लिए लेते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म हम्म
तो अब ये कहाँ तक सही है गलत है नहीं कह सकते, लेकिन मतलब I believe कि यार ठीक है, उसका भाई सामने वाले का भी कोई एक रेवेन्यू मॉडल होगा, जब वो इतना बड़ा एक काम कर रहा है तो वो कैसे कमाएगा।
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल हाँ, नहीं सर, आप ये देखिए sandeep maheshwari जो you know the kind of show that he puts together, right, and presents, क्या आपको लगता है उसके प्रोडक्शन में कोई खर्चा नहीं होता है ना?
hmm.
क्या उनके एम्प्लॉयज नहीं है?
हम्म, हम्म।
एक एक इक्विपमेंट, हम लोगों को ये एक छोटा सा यूट्यूब चैनल शुरू करने के लिए you know we've spent you know to the tune of lakhs just to begin with, और वो इतने सालों से इतने बड़े लेवल का एक शो चला रहे हैं जिसमें कि उन्होंने एड रेवेन्यू भी मोनेटाइज नहीं किया है, राइट?
hmm. हम्म।
तो कोई तो स्ट्रीम उनकी, जैसा तुमने सही कहा, एक रेवेन्यू की होनी चाहिए, कोई एक उनके मतलब खर्चे कहाँ से निकलने वाले हैं? वो एक आध बिजनेस भी चलाते हैं, इमेजेस बाजार या इस तरह का कुछ एक आ, आ, मैंने सुना है कि एक उनका बिजनेस है जिसपे you know you can buy stock images etcetera.
हम्म। हम्म।
तो आप देखिए कि इतना बड़ा, he is not doing it for charity, there is an element of doing charity जो वो अपने काम के जरिए, अपने यूट्यूब चैनल के जरिए लोगों को लाइव बिठा के कर रहे हैं, right? And this is not you know about favouring Sandeep Maheshwari vis-a-vis doctor Vivek Bindra और वाइस वर्सा, लेकिन जो बात फैक्ट है उसको फैक्चुअली रखना चाहिए।
hmm.
तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
डॉक्टर vivek bindra आके कहते हैं कि अगर वो बच्चा कह रहा है कि हमें तो सेल्समैन बनाया जा रहा है तो इसमें गलत क्या है? बिल्कुल कुछ भी गलत नहीं है। To actually be an entrepreneur, sales जो है वो एक बहुत अहम स्किल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्किल है, तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
hmm. हम्म।
But in a similar way जो sandeep maheshwari कर रहे हैं, if he is trying to make some money, right, तो उसमें भी मुझे कुछ गलत नहीं दिखता। लेकिन ओवरऑल अगर आप उस पूरे आज आधे घंटे के आ, उनके स्टेटमेंट को देखें, उनकी वीडियो को देखें, तो आप पाएँगे कि उसमें ना कहीं ना कहीं एक नेगेटिव अंडरटोन मुझे दिखी, जो कि it was just hurling you know arguments after arguments on back on Sandeep Maheshwari.
हम्म।
इसको पॉलिटिकल भाषा में व्हाट अबाउटरी कहते हैं या व्हाट अबाउटिज्म कहते हैं। और व्हाट अबाउटरी जो होती है वो होती है कि आज तुम मुझसे कहो कि यार तुमने मेरे साथ उस दिन ऐसा किया था, अब मैं उसको एड्रेस करने की बजाय मैं कह दूं कि यार ये तो तुमने भी किया था ऐसा।
हम्म। हम्म।
तो ये व्हाट अबाउटिज्म जो है ना, ये पॉलिटिकली बड़ा ही एक इनफेमस मैनिपुलेशन टेक्निक होती है, और इसको मुझे लगता है कि ना सरफेस करके वो मुद्दे पे रहना उनको चाहिए था और उसके बारे में कुछ बताना चाहिए था, जो उन्होंने कुछ बताया भी उसके बारे में आगे बात करेंगे।
हम्म।
लेकिन इस तरह की, की बातें करना, उनकी बैलेंस शीट अनसाइंड है और ऐसा है कि उन्होंने कुछ कंपनी के लॉज के हिसाब से बैलेंस शीट को नहीं डाला है, उनके ऑडिटर्स तो
हम्म, फिर मैं सात दिन में कुछ वो खोलूँगा, पता नहीं कोई राज खोलूँगा, सात दिनों में मैं क्या करता हूँ वो आप देखिए, मतलब करके दिखाओ।
हाँ, हाँ। तो ये मैं देखिए, मैं मानता हूँ कि sandeep maheshwari ने आ, अपने कम्युनिटी पोस्ट में जब इस बात का एक जिक्र किया कि बैलेंस शीट में ये मिसअप्रोप्रिएशन है या कुछ उस तरह का उन्होंने बोला, वहां एक तरीके का पर्सनल अटैक हुआ डॉक्टर vivek bindra के साथ, लेकिन you know we are talking about the two giants of motivation, uh, motivational speaker space, right?
hmm.
And I keep repeating this because आप लोगों को देखकर, आप लोगों की बातें सुनकर, आप लोगों की टीचिंग्स एंड प्रीचिंग्स लेकर लोग अपना दिन शुरू करते हैं, कई लोग, ठीक है। तो आप समझिए कि जब इस तरह की आप एक अगली डर्टी फाइट में पड़ जाते हैं तो क्या उसका इंपैक्ट पॉजिटिव हो सकता है by any stretch of imagination?
हम्म,
आप सोचिए, वो बिल्कुल नहीं हो सकता।
बिल्कुल।
uh, sandeep maheshwari ने आपका नाम नहीं लिया, which is the key point here.
हम्म।
आपने उसको आगे से जाकर अपने ऊपर लिया, ठीक है, उन्होंने कहीं नाम नहीं लिया, चलिए आपने वो ले लिया, लेकिन अब आप उन मुद्दों पर बात कीजिए जिस पर उनका कहना है कि हमारी team, and this is very important, हमारी टीम जो है वो हर एक नए साइन अप जो इंडिविजुअल होते हैं, ibc जो उनके नॉमेनक्लेचर है, उसको कॉल करती है और उसको कॉल करके पूछती है कि क्या आप टर्म्स एंड कंडीशंस समझ गए हैं, क्या आपको वो समझा दिया गया है, और अगर वो कहता है कि नहीं मुझे नहीं समझ में आया या किसी भी तरीके के प्रेशर में उसने ले लिया है, तो ये डॉक्टर vivek bindra ने रीआइटरेट किया आई थिंक दो या तीन बार, उनको इमीडिएटली हम पैसा रिफंड कर देते हैं, नो क्वेश्चंस आस्क्ड।
हम्म, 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 ओके। हम्म, अच्छा।
तो बहुत अच्छी बात है, वेरी गुड, लेकिन इससे मुद्दा सॉल्व नहीं हो जाता।
हम्म,
आप जरा सोचिए, आप एक कोर्स बेच रहे हैं और वो कोर्स हजार सपने दिखा के बेचा जा रहा है, इसको आप डिस्प्यूट नहीं कर सकते।
हम्म,
आप उस कोर्स को सपने ही दिखा के बेच रहे हैं। आप डिस्प्यूट इस बात को कर सकते हैं कि उसकी वैल्यू क्वेश्चनेबल है या वाकई उस प्रोडक्ट में या सर्विस में है, वहां पर आप डिबेट कर सकते हैं। लेकिन उस कोर्स को बेचने के लिए कुछ तो सपने दिखाए ही जाएंगे।
हम्म,
भाई एडवर्टीजमेंट्स क्या होते हैं, वो भी एक तरह से सपने दिखाना ही होता है ना कि, और इनसिक्योरिटी पैदा करना भी होता है, ठीक है।
हम्म,
तो वो एक बिजनेस का एक कॉन्सेप्ट है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर उसको सपने दिखाकर कोई कोर्स बेचा गया है तो ये कैसे तय होगा कि वो उसके लिए एलिजिबल भी है?
हम्म,
आज आप मुझे एक सपना दिखा दीजिए that you know somebody will train me to become a pilot, तो मेरे लिए वो फैसिनेटिंग हो सकता है।
बिल्कुल। हम्म,
आप समझिए इस बात को, मेरे लिए फैसिनेटिंग तो हो सकता है और हो सकता है मैं उसको साइन अप कर दूं, but does that automatically make me a qualified eligible candidate for that role?
हम्म, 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 हम्म,
इसको कौन चेक करेगा? ये एक फिल्टर होना चाहिए, क्योंकि अगर वो नहीं है तो सूनर और लेटर वो सपना एक सपना ही रह जाएगा और टूट जाएगा, और उसके साथ साथ टूटेंगी आपकी उम्मीदें और आपकी मेंटल हेल्थ भी खराब हो जाएगी। और फिर वही वही सब होता है, लोग जाते हैं पब्लिकली उल्टा सीधा लिखते हैं, which is a very negative impact on your business.
तो उसको एड्रेस करने के लिए आपने क्या किया, उसके बारे में उन्होंने कोई बात नहीं करी। तो मैं चाहूंगा कि rather than you know going back and forth with these personal allegations and you know dirty things, और मैं इक्वली sandeep maheshwari के लिए भी कह रहा हूं क्योंकि <laughs> डॉक्टर vivek bindra ने बोला है कि आपकी अगली कम्युनिटी पोस्ट का मुझे इंतजार रहेगा और उसका मैं रिप्लाई पहले से ही तैयार।
फिर एक वीडियो बनेगा उसमें।
हाँ। <laughs>
हाँ अभिषेक, देखो इसके साथ ही साथ उन्होंने बहुत एक इंपॉर्टेंट बात बोली कि जब आप जज बनते हैं ना, मतलब कोई भी आप हियरिंग कर रहे हैं, एक पूरी सभा सजी हुई है आपके सामने और फरियादी आ गए कि भाई हमारे साथ ये गलत हुआ, वो हो गया, उन्होंने ये कर दिया, तो आपको दोनों साइड सुनने चाहिए और उसके बाद एक निष्कर्ष पे आना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो अगर ऐसा हो गया था, मतलब if this was not pre planned और वो एक भाई जनरली लोग आए थे और उन्होंने कोई ऐसा पॉइंट वो करता आ, किया, एक उठाया, तो भाई वो कांटेक्ट करते पहले, ठीक है, vivek bindra की पूरी जो टीम है उसको, और फिर वो पूछते कि भाई ऐसा ऐसा क्या कुछ हुआ है, या अगर ऐसा हुआ है तो रुको, ये पॉइंट मैं आज नहीं उठाता हूँ, ये मैं कल इन्हीं भाई साहब को बुलाता हूँ, इन्हीं दोनों को, और ये आएंगे और आप भी आइएगा, और सामने फिर वाद विवाद जो भी है एक डिबेट रखेंगे और उसमें may the you know the right person win.
hmm. हम्म। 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 hmm.
तो वो जो है बिल्कुल ही एक इम्बैलेंस्ड अप्रोच रही uh, sandeep maheshwari की, वहां पर मैं बिल्कुल इनका सपोर्ट करूंगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और टू the extent कि दूसरे इंसान का ना फोन उठाया ना बात सुनी, उसको ब्लॉक ही कर दिया।
जी। हम्म।
मतलब हमने एक का पक्ष सुना, जजमेंट निकाल दिया और दूसरे पक्ष को हमने ब्लॉक ही कर दिया कि तुम्हारी हमें बात ही नहीं सुननी, तुम जाओ यहां से।
हम्म। हम्म।
तो वो चीज बिल्कुल उन्होंने सही पॉइंट आउट करी, वो गलत थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
साथ ही साथ बहुत डेयरिंग एक कहा जाएगा एक स्टेप उन्होंने लिया, और वो था कि in the middle of this controversy, ठीक है, कि आप पे एलिगेशंस लग रही हैं, scam जैसे वर्ड लोग यूज कर रहे हैं आपके लिए, उसके बीच में एक अपना प्रोग्राम इंट्रोड्यूस कर देना, which was a 10 day MBA program.
hmm. <laughs>
तो भाई इतना डेयरिंग तो मैंने, मैं सही बताऊं, किसी का वीडियो नहीं देखा आज तक कि आप उधर एलिगेशंस का भी सामना कर रहे हैं और अपना जो एक नया कोर्स है उसको भी आप इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, which is a very ambitious project of doctor Vivek Bindra.
या या हम्म। या
तो लेकिन देखो at at the same time Abhishek, मैं ये कहूंगा कि ठीक है ये कोर्स तो है, आ रहा है, इसकी उन्होंने आज की क्लास फ्री भी दी है, in fact first four class free रखी है, और फिर उसके बाद उन्होंने जो फिफ्थ क्लास ऑनवर्ड्स है वो उन्होंने ऐप में ही दिया है, जिसमें आप ऐप में ही वो क्लासेस ले सकते हैं।
हम्म।
लेकिन देखो मैंने एमबीए किया हुआ है, तुमने भी एमबीए किया हुआ है, और हमें पता है कि एमबीए एक फुल टाइम कोर्स है और कितना कुछ उसमें लगता है।
हम्म। हम्म।
ठीक है, दो साल में आप सुबह से शाम तक प्रोजेक्ट्स बनाते रहते हैं, आप प्रेजेंटेशंस करते रहते हैं, सेमिनार्स होते हैं, ठीक है, कॉम्पिटिशन्स भी होते हैं, टेस्ट होते हैं, एग्जाम्स होते हैं, इंडस्ट्री एक्सपोजर होता है, कितनी सारी चीजें होती हैं।
Right.
उसके साथ साथ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज भी होती हैं, स्पोर्ट्स भी होता है, ठीक है, टीम बिल्डिंग होता है, टीम मेकिंग होता है।
Right.
क्या आप दस दिन में बस एक थ्योरी पढ़ के कि सामने कोई वीडियो चल रहा है, आपने कोई न्यूमेरिकल्स नहीं लिखे, आपने कोई आ, कोई मैथमेटिकल प्रॉब्लम या क्वांटिटेटिव एनालिसिस जैसे होता है उसका कोई पॉइंट नहीं लिखा, और क्या आप एमबीए हो जाएंगे?
हम्म हम्म।
मतलब can you compare it with an MBA, full time MBA या इवन डिस्टेंस लर्निंग जो एमबीए होता है, क्या उससे भी आप कंपेयर कर सकते हैं?
hmm hmm हम्म हम्म।
क्या ये डिग्री होने वाली है, क्या ये डिप्लोमा होने वाला है, या आ, या क्या आप एमबीए भी इसको नाम दे सकते हैं?
नहीं। हम्म।
मतलब आ, क्या ये गिमिक है, ये ये क्या है?
नहीं नहीं।
मतलब I can't even fathom कि कोई दस दिन का अगर है तो कोई इंसान एक दिन का भी एमबीए ले आएगा, कोई दो दिन का भी एमबीए ले आएगा।
हाँ। हम्म।
तो एमबीए वर्ड का I think this is a misuse, I personally think that.
हम्म। नहीं, एब्सोल्युटली। देखिए, MBA is a master's degree, right, which is accredited by a university or an institute of repute, right, जिसके थ्रू वो डिग्री uh, मिलती है आपको, राइट। मास्टर्स जो है वो इसको इतना लूजली आप यूज नहीं कर सकते हैं। And you know you pointed out the very right aspects of an MBA, जहां पर इफ नॉट एनीथिंग एल्स, जैसे बाकी तुमने बताया कि उसमें कोर्सेज uh, में सेमिनार्स होते हैं और क्वांटिटेटिव एनालिसिस होती है, कुछ अलग-अलग तरीके के प्रोजेक्ट्स होते हैं, right. For all we know, हो सकता है उनके इस दस दिन के प्रोग्राम में ऐसे कुछ असाइनमेंट्स भी हों, राइट, हमें नहीं पता। लेकिन एक चीज जो उनकी इस सो कॉल्ड एमबीए में नहीं होने वाली है वो है दैट क्लासरूम एटमॉस्फेयर, राइट।
Hmm
तो आप जानते हैं कि डिस्टेंस प्रोग्राम्स जितने भी होते हैं वो उतने ज्यादा रेप्यूटेड नहीं होते हैं या उतना एक्सेप्टेड नहीं होते हैं इंडस्ट्री वाइड जितने के फुल टाइम एमबीए कोर्सेज होते हैं, regardless of which institute you do them from, right.
hmm
तो एक डिस्टेंस प्रोग्राम जो है, uh, ये अलग बात है कि देखिए स्टूडेंट्स जो हैं वो अलग-अलग कैलिबर के होते हैं। कई लोग बिना किसी डिग्री के, डिप्लोमा के भी सिर्फ इस तरीके के कोर्सेज लेके भी एक बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग गेन कर सकते हैं। And at the same time कई लोग ऐसे भी मैं पर्सनली जानता हूं, और मैं और तुम दोनों जानते हैं हम किसकी बात कर रहे हैं, जिन्होंने आईआईएम अहमदाबाद से एक प्रॉपर एमबीए करके डिग्री लेके और वो, अ, बिल्कुल लेस देन मीडियोकर एक स्टूडेंट है।
hmm
So you know coming back to the point कि क्या इसको फिर एमबीए कहा जा सकता है, मेरे ख्याल से इसको एमबीए नहीं कहा जाना चाहिए, जस्ट बिकॉज उसके अगेंस्ट uh, कोई ऐसा लॉ uh, नहीं है, आप उसको यूज कर रहे हैं, तो ये मुझे लगता है कि थोड़ा सा you know it's kind of taking that advantage, है ना, which I think is still fine.
बिल्कुल।
तो अगर आप देखें तो ये लर्निंग थियोरेटिकली आप दे सकते हैं, ठीक है, और वो मैं without a trace of doubt कह रहा हूं कि डॉक्टर vivek bindra का एक वो प्रोग्राम है तो बहुत अच्छा होगा। नेवरदलेस वो एक थियोरेटिकल लर्निंग होगी, राइट। तो जिस तरह से इसके इतने टॉल क्लेम्स दिए जा रहे हैं, इंडियाज ओनली ऑर्गेनाइजेशन या शायद world's only organisation to be giving a free MBA ten day course, मुझे लगता है कि ये थोड़ी सी ओवर सेलिंग है, थोड़ा सा ओवरकिल है, बिकॉज अल्टीमेटली इस तरीके के बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, आप उसको एज अ प्रोग्राम बेच रहे हैं विच इज फाइन, बेच रहे हैं या फ्री में करा रहे हैं या उसको सिर्फ you know market वैसे कर रहे हैं, दैट इज ओके, बट कहीं से लेके कहीं तक भी वो एक एमबीए डिग्री को रिप्लेस करने का मादा नहीं रखता होगा। ये मैं ओपनली चैलेंज करता हूं किसी को भी, ना सिर्फ डॉक्टर vivek bindra को, और भी बहुत सारे बिजनेस गुरुज हैं यार, जहां पर एक है ना, वो उनका मैं जब भी यूट्यूब खोलता हूं एक या दो एड्स उनके जरूर आ जाते हैं और मैं I am fed up of those ads, right. और वो भी इस तरीके के टॉल क्लेम्स करते हैं, सपने बेचते हैं, है ना, बड़ी बड़ी गाड़ियां दिखाते हैं, अपने एसेट्स बताते हैं कि कैसे उन, उनकी कॉर्पोरेट लाइफ अब बिल्कुल टर्न अराउंड हो गई है and he is become you know the entrepreneurship mogul and so on so forth. तो यार अल्टीमेटली वही है कि इस तरीके के कोर्सेज को उतना ही बताना चाहिए जितना उनके अंदर दम हो। और वही sandeep maheshwari का पॉइंट भी था व्हेन ही सेज के एक गंजे को जादुई कंघा आप बेच रहे हैं पचास हजार का, या मेटाफोरिकली स्पीकिंग एक you know exorbitant price tag उस पर लगा के, so that I think is not right, still fine.
बिल्कुल। हाँ अभिषेक, देखो मैं एक ये भी बात इसमें करना चाहूँगा ऐड कि हम कोई भी अगर एमबीए, बीबीए या किसी भी हम एक प्रोफेशनल कोर्स की बात करते हैं, डिग्री, डिप्लोमा, तो उसमें कोई ना कोई एक फिल्टर होता है, ठीक है। यहाँ पे फिर से वही चीज़ हो रही है कि एक और मुझे दिख रहा है एक स्टॉर्म आता हुआ, ठीक है, कि आपने भी एक कोर्स बनाया और उसको क्लेम किया कि वो एमबीए जैसा है और फिर लोगों की तरफ ऑफर किया कि जो पैसा दे दे वो आ जाए और कर ले, ठीक है।
बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
तो लेफ्ट राइट सेंटर, क्या उसने बैचलर्स की है नहीं की है, क्या ये कोई क्राइटेरिया है आपका?
हम्म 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 हम्म
फॉर एग्जाम्पल आज उन्होंने ओपन टू ऑल कर दिया, ठीक है, फ्री कर दिया अपना ten day MBA course, which is a very good thing, ठीक है।
हम्म
मैं तो कह रहा हूं दस की दस क्लासेस भी कर दें, अच्छी बात है, लेकिन जब आप उसको एमबीए का नाम दे देते हैं तो वो आ, हर कोई कर रहा है, मतलब कोई अगर ट्वेल्थ क्लास का बच्चा है वो भी देख ले, वो भी कल कोई कहेगा मैं एमबीए हूँ, टेन डेज का एमबीए किया है, किसी ने दो साल का किया होगा, मैंने टेन डेज का कर लिया, ठीक है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
कोई ऐसा बंदा है जिसने बीबीए भी नहीं किया या बैचलर्स ही नहीं किया है, ट्वेल्थ के बाद सीधे वो कहेगा कि भाई मैं अब एमबीए हूँ भाई, I am qualified और मैंने वो दस दिन का मैंने कोर्स लिया हुआ है या मैंने उसके वीडियोस देखे।
हम्म। हम्म।
तो कोई फिल्टर आपने लगाया है कि हाँ ठीक है ये बंदा जो है ये योग्य है, इसकी एक बेसिक नॉलेज है, एक बेसिक क्वालिफिकेशन है और अब ये एक अपग्रेड चाह रहा है, ठीक है, तो ये क्वालिफाई हो जाता है और इसको हम अपने कोर्स में ले लेते हैं।
हम्म। हम्म।
ऐसा कुछ भी नहीं है। फिर वही हो रहा है जो ibc के साथ हुआ कि भाई तुम्हें लेना है तुम लो, तुम्हें लेना है तुम लो, फिर तुम इसको आगे सेल करो, नहीं करो, कुछ भी करो।
हम्म। हम्म।
ये एमबीए भी हर तरफ बांटा जा रहा है।
हम्म। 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 मेरा सवाल ये है कि आप चाहते हैं एमबीए बेचना बिकॉज अल्टीमेटली आप लोगों को इक्विप करना चाहते हैं उन टूल्स से जिसको वो यूज कर सकते हैं इधर अपना बिजनेस करने के लिए, एंटरप्रेन्योर बनने के लिए, स्टार्टअप करने के लिए एंड सो ऑन, या फिर अच्छी जॉब्स पाने के लिए। देखिए, अगर उनका कोई भी प्रोग्राम सपोज कीजिए कि दस हजार लोग लेते हैं, वैसे इससे ज्यादा ही होंगे, मैं एक कंजर्वेटिव फिगर लेता हूं, अगर दस हजार लोग उनका कोई भी कोर्स लेते हैं, नॉट जस्ट एमबीए, कोई भी business course लेते हैं, तो उसमें से दो ही तरीके की टारगेट ऑडियंस निकल कर आती है।
हम्म।
एक तो जो अपना स्टार्टअप करना चाहेगा, बिजनेस करना चाहेगा, और दूसरा जो है वो है जो कॉर्पोरेट में अपनी एक अच्छी जॉब चाहेगा, राइट?
हम्म।
क्योंकि सभी लोग स्टार्टअप और बिजनेस नहीं कर सकते, जॉब भी करेंगे लोग, राइट? और उसके लिए भी एमबीए जो है एक एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बन जाती है। आज की तारीख में बहुत सारी जॉब्स ऐसी हैं जहां पर आपको whether it is a management position और otherwise MBA as a required educational qualification मांगा जाता है, राइट? तो क्या इनका ये प्रोग्राम उसको भी रिप्लेस कर देगा, thereby making the you know students of this course eligible to apply for those jobs? उसका आंसर है big bold no, right? And therefore आप उसको बस यही बता के मार्केट uh, कीजिए, सेल कीजिए, प्रमोट कीजिए, एडवर्टाइज कीजिए कि you know this is a program that is going to give you a lot of learning, ठीक है ना?
हम्म, हम्म,
आपको वो किसी भी तरीके से और अदरवाइज uh, उस डिग्री को रिप्लेस करके दे देगा, वो कहीं से भी ऐसा नहीं होना चाहिए। वैसे मुझे नहीं लगता कि उन्होंने इस तरह से मार्केट किया है, बट कहीं ना कहीं एक हिडन, एक टैसिट जो uh, वही बात है, ड्रीम बेचने वाली बात है ना, वो वही है जिसको उन्हें क्लैरिफाई करना चाहिए।
हम्म। हाँ, लोग कंफ्यूज रहेंगे। देखो, जो लेने वाले हैं वो भी रहेंगे, जो नहीं लेंगे वो भी रहेंगे कि ये एमबीए क्यों और क्या और कैसे और किस लिए और दस दिन ही क्यों, बीस दिन क्यों नहीं, तीस दिन क्यों नहीं, तो वो नहीं होना चाहिए।
हम्म। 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 हाँ।
लेकिन हाँ, इस वीडियो में ये भी हुआ कि उन्होंने जो एक बंदा सोनू जो खड़ा हुआ था उनकी sandeep maheshwari जी के सभा में, तो उसका एक पुराना वीडियो जो है वो भी दिखाया और लाइव उन्होंने दिखाया पुराना एक वीडियो, और उसमें वो आता है बंदा, वो दिखाता है कि देखिए यहाँ मैंने अपनी प्रिपरेशन की ibc बनने की और तैयारी की हमने, और फिर उसके बाद मैंने चार दिन में एक कोर्स बेच दिया और ये देखिए मैं इतना अच्छा परफॉर्म कर रहा हूँ, ऐसे वैसे।
हम्म। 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 हम्म।
कट टू दैट डे जो फिर वो खड़ा है sandeep maheshwari के शो में और कह रहा है कि I am not satisfied और मेरे तो पैसे जल गए और ये हो गया वो हो गया। तो ठीक है, मतलब एक उन्होंने अटेम्प्ट किया एक थोड़ा सा रियलिटी चेक देने का कि जो लोग शोज़ में आ रहे हैं आपके और वो हैं, तो वो हो सकता है कि भाई आ, किसी टाइम पर सेटिस्फाइड भी हों मेरे कोर्स से, बट अलोंग द वे वो डिससेटिस्फाइड हो गए कभी ना कभी।
हम्म।
वो चीज़ भी इन्होंने अच्छी की।
हम्म। हाँ नहीं देखिए, अगर अगर वो उस समय के वीडियो में बता रहा है कि वो काफी सेटिस्फाइड लग रहा है, देखिए ना हमारे पास इस चीज की टाइमलाइन है कि sandeep maheshwari का वीडियो कब शूट हुआ है, ना हमारे पास इस चीज का कोई टाइम स्टैम्प है कि ये वीडियो जो उन्होंने अब दिखाया कल वो कब शूट हुआ है, राइट?
हम्म। हम्म हम्म हम्म
तो at different stages of you being a consumer, your experience, your behaviour could change depending on the product और सर्विस, राइट?
हम्म
तो ऐसा जरूरी नहीं है कि आज मैं एक नया कोई इक्विपमेंट लेता हूं या कोई एक फॉर एग्जांपल ये माइक है, ऐसे ही एक मैं नया माइक लेता हूं, राइट? तो इनिशियली हो सकता है मुझे क्योंकि इसकी uh, ज्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन अभी पता है कि जो मैं नॉर्मल बात कर रहा हूं उससे अच्छी आवाज को ये एम्पलीफाई कर देगा, तो इनिशियली मुझे अच्छा लगे, लेकिन eventually after I start knowing better about microphones in general, तो मुझे हो सकता है कि ये पसंद ना आए, या हो सकता है कि पसंद भी आए लेकिन जो प्राइस पॉइंट पे मैंने इसको खरीदा है उससे बेटर माइक्रोफोन मुझे उससे कम प्राइस में मिल रहे हो। तो देखिए आपके बिहेवियर के एज अ कंज्यूमर अलग-अलग स्टेजेस होते हैं, और इसको वीडियो को इस तरीके से दिखाना कि अब देखिए किस लाइट में इस वीडियो को दिखाया गया है, वो ये है कि ये बंदा जो है ये क्रेडिबल नहीं है, ये सोर्स क्रेडिबल नहीं है। डॉक्टर vivek bindra ने उसको इसी लाइट में दिखाया है जो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है।
हम्म
तो ऑडियंसेस को बिफोर जंपिंग द गन ये जानना बहुत जरूरी है कि आप समझिए उस बंदे की जर्नी को with this product that he bought, Sonu करके जो अपेरेंटली नाम है उस बंदे का, तो हो सकता है उसको शुरू में पसंद आया हो, इवेंचुअली नहीं आया हो।
हम्म
तो क्या इससे आपकी कस्टमर सेटिस्फैक्शन, जो by the way CSAT is a very important metric for any business, customer satisfaction, doctor Vivek Bindra ने बाय द वे बड़े सारे डैशबोर्ड्स और परफॉर्मेंस मैट्रिक्स की बात करी कल के वीडियो में।
हम्म हम्म
सी सैट को कैसे भूल गए?
हम्म।
सी सैट भी एक बहुत इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स होती है। तो अगर कोई सेटिस्फाइड नहीं है तो उससे, and with this I am concluding my argument, right, उससे सिर्फ माफी मांग लेने से काम नहीं चलेगा, which by the way is a very noble gesture. आपने माफी मांगी, बहुत बड़ी बात है, बड़प्पन आपने दिखाया, बहुत बड़ी बात है, लेकिन अल्टीमेटली आपको उस पॉइंट को एड्रेस करना पड़ेगा। आपने ये भी कहा कि मेरे किसी एक आदमी से गलती हो गई होगी, मुझसे भी गलती हो सकती है, मैं भगवान नहीं हूं, विच इज राइट. आप भगवान नहीं है, आपके प्रोसेसेस जो हैं उसमें कोई लूप होल्स हो सकती है, क्योंकि processes are run by people और लोगों में एक ह्यूमन एरर की गुंजाइश हमेशा रहती है। तो वो आप करेक्ट करते हैं, कोर्स करेक्ट करते हैं, दैट इज आल्सो गुड, लेकिन उसके बारे में आपने नहीं बताया कि उसको आप कोर्स करेक्ट कैसे करेंगे। आपने कहा मैं हाथ जोड़ के माफी मांग लेता हूं, लेकिन ये चीज दोबारा ना हो उसका क्या तरीका है, जो कि उन्होंने खुद ही कहा कि हम एक गलती तो कर सकते हैं लेकिन गलती को दोहराते नहीं है।
हम्म।
तो what is that you are trying to do with that, right? उन्होंने ये भी कहा कि इस चीज को मैं पांच महीने पहले, छह महीने पहले क्लोज कर चुका हूं।
हम्म।
अब ये जो क्लोज उन्होंने बोला, ये ओपन टू इंटरप्रिटेशन है कि क्या उन्होंने वो ibc का प्रोग्राम ही क्लोज कर दिया है, which I don't think is true. क्या उन्होंने वो लूप होल क्लोज कर दिया है? अगर कर दिया है तो वो कैसे किया? जब आप आए हैं after all this you know aftermath of the controversy, तो आप उसको क्लैरिफाई तो कीजिए, रादर देन कि आप एक दूसरे पे अब एलिगेशंस और आर्ग्यूमेंट्स फेंक रहे हैं। तो वो मैं मानता हूं कि उनको करना चाहिए, and I think with that I rest my case.
हाँ नहीं, एलिगेशन से याद आया, उन्होंने एक एलिगेशन और लगाई है कि sandeep maheshwari जो थे उनके लगभग लगभग दो लाख के आसपास व्यूज़ आते थे सारे वीडियोस में, और फिर उन्होंने ये देखा कि कुछ सेंसेशनल ऐसा कुछ डाल दो जिससे कि एकदम से वो व्यूज़ जो हैं वो शूट अप हो जाएं।
हम्म, हम्म, हम्म,
और ये उन्होंने पहले भी ट्रिक आजमाई हुई है, और फिर उससे साढ़े बारह लाख के आसपास उनके व्यूज़ आए, फिर वो चले दो लाख दो लाख के आसपास।
हम्म,
फिर उन्होंने ये जब डाला vivek bindra वाला, जबकि वो दस मिनट का था, लेकिन उस पर अराउंड पचास लाख के आसपास, मतलब which is five million views उस पे, उस वीडियो पे आ गए। तो ये उन्होंने बताया कि ये बेसिक रीज़न है कि वो अपने व्यूज़ बढ़ाना चाह रहे हैं, अपने आ, शायद फॉलोअर्स या सब्सक्राइबर्स बढ़ाना चाह रहे हैं, और कोई वो नया आ, अपना कोई बिजनेस प्रोग्राम वो भी ला रहे हैं शायद, तो उसको प्रमोट करने से पहले ही you know he is building up all this gas.
हम्म, हम्म, हम्म,
और साथ ही साथ देखो, आ, इसमें अगर कहा जाए कि जैसे इंग्लिश में कहते हैं two wrongs can not make one right, ठीक है, कि दोनों ही लोग गलती कर रहे हैं अपने पार्ट पे, दोनों ही लोग जो हैं वो एक दूसरे पे एलिगेशंस लगा रहे हैं, तुमने ये कर दिया, मैंने तुम्हारी बैलेंस शीट चेक कर ली, मैं सात दिन में कुछ करने वाला हूँ बहुत बड़ा तुम्हारे अगेंस्ट, ये वो, इन सब बातों में कुछ नहीं रखा।
हम्म,
देखो ठीक है, छोटा मुंह बड़ी बात है, मतलब ये दोनों इतने बड़े मोटिवेशनल स्पीकर हैं और इनको शोभा नहीं देती, कम से कम इनको शोभा नहीं देती कि ये लोग ऐसी बात करें कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, नहीं होना चाहिए, ठीक है।
हम्म। <laughs> हम्म,
ये स्पेस यूट्यूब की बहुत अच्छी है, दोनों की जर्नीज अपनी अपनी तुम देखो, सेल्फ मेड पीपल हैं, ठीक है, कुछ भी नहीं थे, स्ट्रगल किया, इतने सालों में एक ऑडियंस खड़ी की और आज उस चीज़ का बेनिफिट रीप कर रहे हैं।
बिल्कुल।
तो ये नहीं होना चाहिए, ये गलतियां बंद हों दोनों साइड से, और एक प्रोग्राम में आके या एक वीडियो में आके मैं तो कह रहा हूँ कि इस चीज़ को क्लोजर दे दें और अपने अपने कामों पे कंसंट्रेट करें।
हम्म हम्म
भाई आप कोई भी कोर्स बेचो, बी फेयर, ठीक है, लोगों के साथ जो उनकी एक्सपेक्टेशन है, ट्रांसपेरेंट रहिए, चीज़ों को बताइए, फिल्टर ज़रूर लगाइए, मतलब हर किसी को मत बेचिए, पहले देखिए वो कितना योग्य है वो बंदा, और अगर वो है उस चीज़ का डिजर्विंग बंदा तो आप उसको कोर्स बेचिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टेस्ट रखिए, कोई एक एंट्रेंस एग्जाम रखिए, उसको जानिए, उसका इंटरव्यू लीजिए, उसके बाद अपना कोर्स सेल करिए, तो उसकी वैल्यू ज़्यादा होगी और मेरे ख्याल से लॉन्जिविटी भी ज़्यादा होगी।
जी। हम्म एक रोटी के टुकड़े पर दो बिल्लियां लड़ पड़ी। दोनों ने धीरे धीरे करके रोटी को छीनना शुरू किया। अब इस लड़ाई को देखकर पेड़ पर बैठा एक बंदर नीचे उतरा और उसने इस अवसर का लाभ उठाया। उन दोनों बिल्लियों की लड़ाई में थोड़ा सा रोटी का टुकड़ा इससे लेके, थोड़ा सा रोटी का टुकड़ा उससे लेके, सारी रोटी वो खा गया और बिल्लियां एक दूसरे का मुंह देखती रही। अब ये नर्सरी राइम्स का चैनल नहीं है, ये एक सेल्फ डेवलपमेंट लर्निंग का चैनल है। और इस पूरी controversy से अगर एक चीज हम सब देख सकते हैं, सीख सकते हैं और सीख सकते हैं डॉक्टर vivek bindra और sandeep maheshwari, तो वो ये है कि आप इतने बड़े motivational speakers अगर इन बातों पर लड़ते रहेंगे तो कोई तीसरा आके इसका एडवांटेज ले जाएगा। ना सिर्फ एडवांटेज ले जाएगा बल्कि एडवांटेज ले रहे हैं। आज ही मैं देख रहा था कि एक बहुत बड़े टेक्निकल चैनल इस कंट्री के जो हैं, उन्होंने एक वीडियो बनाया है एक्सपोजिंग business course scam. मुझे नहीं समझ में आता कि ये कहाँ डायरेक्टली, इनडायरेक्टली या रिमोटली भी उनकी डोमेन से रिलेट करता है, कोई रिलेशन नहीं है। लेकिन उन्होंने वीडियो बनाया ताकि उनको आईबॉल्स मिल सकें, उनको व्यूज मिल सकें। और मेरी इस बिल्ली और बंदर की एनालॉजी में ये सबसे बड़ा एक एग्जाम्पल है कि लोग इस समय पॉपकॉर्न लेकर और इस controversy को देख रहे हैं और उसके मजे ले रहे हैं। आपको यह समझना है कि कैसे आप इस चीज के मेन मुद्दों को, इश्यूज को सॉर्ट करते हैं। आपस की रंजिश जो है अगर वो चलती भी है तो अल्टीमेटली लार्जर ऑडियंस का इससे ना ही तो कोई फायदा होता है ना नुकसान, लेकिन आपकी छवि पे एक नेगेटिव इंपैक्ट जरूर पड़ता है। तो आई होप कि इस वीडियो को जो भी लोग देख रहे हैं वो इसको एज अ लेसन लेंगे और इस लेसन को यूज करके अपने 2.0 को अनलॉक करेंगे। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो।